जय हिंद साथियों, वंदे मातरम। सभी साथी दमदारी के साथ आज के सेशन को ज्वाइन करेंगे और उम्मीद करता हूं दमदारी के साथ आपने बहुत अच्छे से दीपावली के त्यौहार के पावन पर्व को बहुत अच्छे से आपने मनाया होगा। और साथियों फिर अब एक बार तैयारी है BSF S M and S I and S S C G D के एग्जाम की। और सभी साथियों से मैं कहना चाहता हूं कि बीएसएफ और SSC GD की तैयारी के लिए जैसा कि आपका ऑफर चल रहा है, BSF HCM and ASI की जो सीरीज चल रही है मेरे साथियों, दीपावली का ऑफर लगातार बरकरार है। बहुत जल्द से अपनी टेस्ट सीरीज को परचेज करो मेरे साथियों। और ऑफर प्राइस मात्र एक सौ निन्यानवे रुपये, ये दीपावली सिलेक्शन वाली होगी, इसमें ढेर सारा कंटेंट मिलेगा। तो मेरे साथियों बैच को परचेज करने के लिए super sky classes के ऐप को डाउनलोड करो और वहां से मेरे साथियों आप अपने बैच को परचेज करो। बात को समझ पा रहे सभी मेरे साथी? चले समय को बर्बाद ना करते हुए बढ़ते हैं आज के सेशन के पहले क्वेश्चन की ओर। आज के सेशन का पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आपको मिलने वाला है, तो बहुत अच्छे से आंसर करेंगे सभी मेरे साथी, ठीक है ना। चले पहला क्वेश्चन तुम्हारा स्क्रीन पे आंसर कीजिएगा। पहला क्वेश्चन सभी मेरे साथी जुड़ेंगे, कमेंट बॉक्स में आंसर जरूर करेंगे, आंसर करने में गद्दारी नहीं करेंगे, ठीक है। चलो प्रश्न तुमसे कह रहा है कि छूमंतर हो जाना का अर्थ, जैसे छूमंतर हो जाना, जैसे तुमने देखा होगा बचपन में क्या होता था कि जब हम लोग छोटे थे, और जब हम लोग छोटे थे तो हम लोग कभी घर से बाहर खेलने जाते थे तो सबसे ज़्यादा डर होता था मम्मी और पापा का। तो जैसे उन्होंने देखा और देख के डर छूमंतर तुरंत भाग गए, बोले छूमंतर हो गए बिल्कुल, है ना। तो मेरे साथियों छूमंतर हो जाने का मतलब होता है कि गायब हो जाना, अर्थात उस मन उस जगह से अलग हो जाना। जैसे कभी भी किसी चीज को रख देते हैं, बोले अरे क्या छूमंतर हो गया, कलम क्या छूमंतर हो गया। तो छूमंतर हो जाने का मतलब होता है किसी भी चीज का गायब हो जाना। बहुत बढ़िया, पहले प्रश्न का राइट आंसर बी है। सभी साथियों का आंसर जल्दी से कमेंट बॉक्स में भाई कमेंट करते रहो आप लोग, यानी कमेंट में गद्दारी नहीं करेंगे। जो भी विकल्प है उसका आंसर करो। डोरे डालना, यानी डोरे डाल रहे हो राजा जी, डोरे डालना, डोरे डालना मुहावरे का अर्थ क्या होता है इसके बारे में तुमको बताना है। इसके बारे में डोरे डालना मुहावरे के बारे में तुमको बताना है कि डोरे डालना कायदे में समझेंगे। तुमसे कह रहा है कि डोरे डालना का जो तुम्हारा अर्थ है वो तुम्हारा क्या होता है। डोरे डालना मुहावरे का अर्थ क्या होता है, जैसे उन्होंने कहा नहीं कि वो डोरे डाल रहे हैं, तो साथियों ये मुहावरा का वास्तविक अर्थ है और ये तुमको पता होना चाहिए कि डोरे डालने मुहावरे का अर्थ क्या होता है। ये वास्तविक अर्थ होता है डोरे डालने का जो वास्तविक अर्थ होता है वो होता है प्रेम में फंसा लेना। ये बात बिल्कुल सही है, किसी पे डोरे डालने का मतलब उसको प्रेम में फंसा लेना। फंदा ये नकारात्मक वर्ड होता है, बांधना भी नकारात्मक है, दुखी करना तो होता ही नहीं है। तो मेरा मतलब डोरे डालने का मतलब होता है प्रेम में फांसना। तो सेकंड का तुम्हारा ए आंसर करेक्ट हो जाएगा। बहुत बढ़िया मेरे भाव।
उद्भव में उपसर्ग तुमको बताना है साथियों। तुमसे करा कि उद्भव में कौन सा तुम्हारा उपसर्ग हो जाएगा, तो जरा एक बात समझो, एक तुम्हारा उपसर्ग होता है और एक तुम्हारा प्रत्यय होता है। कौन कौन तुम्हारा? एक तुम्हारा उपसर्ग होता है मेरे साथियों, एक तुम्हारा प्रत्यय होता है। तो एक बात को जरा समझो, जो तुम्हारा उपसर्ग होता है, उपसर्ग का मतलब क्या होता है? वे शब्द जो किसी शब्द के प्रारंभ में जुड़कर उसके अर्थ को परिवर्तित करते हैं मेरे साथी, ये उपसर्ग कहलाता है। जो किसी शब्द के अंत में जुड़ के उसको अर्थ को परिवर्तित करता है वो प्रत्यय कहलाता है। तो उद्भव, ये तुम्हारा छोटू ऊ आधा वा उद्भव, ये उत बनाएगा, इसमें उत प्रत्यय लगा होगा। इस प्रश्न का राइट आंसर ए हो जाएगा, धोखे से उद मत कर देना, ठीक है ना। तो तीन का तुम्हारा आंसर एक करेक्ट हो जाएगा, मैं उम्मीद करता हूँ। क्वेश्चन नंबर फोर आपके स्क्रीन पे है, तुमसे करा है मेरे साथियों कि चार से पांच शुद्ध शब्द आपको छांटना है, कौन सा तुम्हारा करेक्ट है जल्दी से आपको बताना है कौन सा तुम्हारा करेक्ट हो जाएगा। मेरे योद्धाओं, प्रश्न तुम्हारा स्क्रीन पे दिया है, चार से पांच में शुद्ध छांटिएगा। देखिए वैदेही मेरे साथियों, परीक्षा तो गलत है, परीक्षा को ऐसे लिखा जाएगा, परीक्षा, ये स्वयंवर, ये स्वयंवर है, ठीक है ना, ये भी गलत है। उज्जवल बिल्कुल ठीक है, उज्जवल छोटू ऊ आधा जा आधा जा उआ और ला, वर्तनी की दृष्टि से ये ठीक है, ये वाला तुम्हारा गलत हो जाएगा। आई ना बात तुमको समझ में। क्वेश्चन फोर का जो तुम्हारा राइट आंसर है वो तुम्हारा डी आंसर के साथ जाएंगे, उज्जवल। बहुत बढ़िया, सभी साथियों का आंसर आया है। पांच नंबर आपकी स्क्रीन पे है। पांच नंबर के बारे में बता रहा हूं, व्यर्था, आशीर्वाद, व्यथित या उद्भूत। मेरे साथियों कौन सा करेक्ट है? वर्तनी की दृष्टि से कौन सा तुम्हारा ऐसा वर्ड है जो तुम्हारा बिल्कुल ठीक है, किसी बदलाव की आवश्यकता नहीं। तो क्वेश्चन पांच तुमको दिया तो जरा समझो, यह है व्यर्था, व्यर्था नहीं होता, व्यथा होता है, है नहीं। चलिए मेरे साथियों, आशीर्वाद बिल्कुल ठीक है, और ये कई बार मैंने आपको बताया आशीर्वाद बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड भी है, आशीर्वाद तुम्हारा बिल्कुल ठीक है। आई ना बात समझ में? आशीर्वाद तुम्हारा बहुत सही वर्ड है, दमदारी के साथ सभी के आंसर आ रहे हैं, आशीर्वाद बिल्कुल ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, कोई दोहराए वाली बात नहीं, आशीर्वाद इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। व्यतीत, व्यथित नहीं होता, ये व्यतीत होता है, है ना। तो ये बिल्कुल आंसर भी तुम्हारा बहुत बढ़िया, पांच का तुम्हारा भी आंसर करेक्ट हो जाएगा। अगले प्रश्न को बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स स्क्रीन पे है। तुमसे क्या कर रहा है, निम्नलिखित वाक्यों में अशुद्ध वाक्य छांटेगा, इसमें कौन सा वाक्य अशुद्ध है इसके बारे में बताना है। क्वेश्चन सिक्स आपसे करा कि अशुद्ध वाक्य क्या है, तो जल्दी से बारे में मेरे साथियों अशुद्ध वाक्य के बारे में आपको बताना है। ये कह रहा है कि ताजमहल में अनेकों खूबियां हैं।
मेरा कुत्ता आपसे अच्छा है, कामायनी सर्वोत्तम का महाकाव्य, मैंने नौकर से पेड़ को कटवा दिया। कामायनी सर्वोत्तम महाकाव्य है मेरे साथियों, कामायनी सर्वोत्तम महाकाव्य है। पर मतलब कौन सा गलत है? मैंने नौकर से पेड़ को कटवा दिया। देखिए चीजों को देखा जाए तो ये ठीक है, ये को कटवा दिया ज्यादा गलत, मैंने नौकर से पेड़ कटवा दिया, नौकर से पेड़ कटवा दिया, पेड़ को, अर्थात ये आंसर साथ जाएंगे। कई बुक्स आपको मिलेंगी, सर्वोत्तम नकारात्मक वर्ड है। फिलहाल आंसर डी के साथ जाएंगे कि मैंने नौकर से पेड़ कटवा दिया, डी द राइट आंसर. Clear? चलिए अगला प्रश्न देखेगा, क्वेश्चन सेवन करा है, ये सेवन नंबर करा है, हरिरस पिया जानिए। माइंड करेंगे इस प्रश्न पे बहुत अच्छे से, ठीक है ना। अच्छा प्रश्न है सेवन नंबर, जल्दी से फोकस करेंगे। और सेवन नंबर तुमसे क्या कह रहा है भैया? सेवन नंबर कह रहा है हरिरस पिया जानिए, जे कबहू ना जाए खुमार, ममता घूमत फिरे नाही तन की सार। ये तुम्हारा मेरे साथियों कबीर दास की लाइनें हैं। इन्होंने बोला है कि हरिरस पिया ना जानिए, हरिरस पिया ना जाने, तुमने कभी हरिरस को पीना नहीं जाना, कभी हर का भजन तुमने नहीं किया है। कबू जाए खुमार, कभी तुमने भजन नहीं किया। ये तुम्हारी किसकी पंक्तियां हैं? ये कबीर दास की पंक्तियां हैं। और कबीर दास का एक ग्रंथ है मेरे साथियों बीजक, जिसके तुम्हारे तीन भाग हैं। कितने भाग हैं? तीन। साखी, शब्द और रमैनी तुम्हारा इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर एट की ओर। एट करा नीचे दिए गए विकल्पों में से भिन्न अर्थ को व्यक्त करने वाले को दर्शाएगा। क्वेश्चन आठ देखिएगा, आठ में चारों विकल्प में ऐसा कौन सा ऑप्शन है जो अलग अलग मतलब अर्थ को प्रदर्शित करता है, इसके बारे में तुमको बताना है। माइंड कीजिएगा आप लोग। क्वेश्चन नंबर एट आपकी मेरे साथियों, व्योम, व्योम तुम्हारा आकाश का होता है, किसका? आकाश का। नभ भी तुम्हारा आकाश का होता है, गगन तुम्हारा आकाश का, लेकिन तल नहीं होता है। तल तुम्हारा मेरे साथियों तालाब का होता है, किसका? तालाब का होता है तुम्हारा तल। तो सी आंसर के साथ जाएंगे। बोले किसी साथी को कोई डाउट है कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। इस प्रश्न का राइट आंसर तुम्हारा सी करेक्ट हो जाएगा। मैं उम्मीद करता हूं कि सभी साथियों के एग्जैक्ट आंसर हैं, कोई दो राय की बात नहीं है। उम्मीद मैं ये करता हूं कि बहुत दमदारी के साथ आप आंसर को कर पा रहे हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन स्क्रीन पे है। नाइन कर रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प मतलब तीनों चारों में से अलग है। कोई एक तो विकल्प ऐसा होगा जो तुम्हारा इन सब में अलग होगा, इसके बारे में तुमको बताना, जरा सोचिए विचार कीजिए। यह है लोचन, लोचन का मतलब तुम्हारा नेत्र से होता है, पक्का। देखिए चक्षु की बात करें, चक्षु भी तुम्हारा अख नेत्र से ही होता है। साथ ही साथ नयन की बात करें, ये भी नेत्र से होता है। जलज की बात करें, जलज कमल पंकज से होता है, अर्थात कमल का है, बी आंसर के साथ जाएंगे। नाइन का B the right answer of this question. उम्मीद करता हूं बहुत दमदारी के साथ आप आंसर करें। नाइन का बी आंसर तुम्हारा करेक्ट। टेन के बारे में तुमको बताना, टेन का आंसर क्या हो जाएगा। टेन नंबर के बारे में तुमको गिवन है मेरे साथियों, टेन नंबर को बताओ जरा।
टेन नंबर कह रहा है ये भागीरथी है, ये सुरसरता, ये जाह्नवी, ये कालिंदी। मेरे साथियों सुनिएगा, कौन सा इनमें अलग है तो इसके बारे में भी जरा जानने की आप लोग कोशिश करिएगा। ये तुम्हारा भागीरथी और सुरसरता और जाह्नवी ये तीनों एक ही पर्यायवाची हैं, कालिंदी तुम्हारा अलग होता है, ठीक है। इस प्रश्न का राइट आंसर कालिंदी तुम्हारा अलग होता है, कालिंदी तुम्हारा इनका पर्यायवाची नहीं होता है। ये तीनों एक ही जैसे समानार्थी, बट ये तुम्हारा अलग होता है। क्वेश्चन इलेवन देखिएगा, विनय पत्रिका के रचनाकार कौन है? अब भाई जल्दी से आंसर करो सभी साथियों, विनय पत्रिका के तुम्हारे कौन रचनाकार हैं? प्लीज आंसर करेगा मेरा एक एक योद्धा। विनय पत्रिका के रचनाकार के बारे में तुमसे पूछा गया है कि सर विनय पत्रिका के तुम्हारे रचनाकार कौन हो? जल्दी से आंसर करेंगे एक एक योद्धा। बहुत बढ़िया, गुड जॉब, सभी का आंसर आ रहे हैं। विनय पत्रिका के रचनाकार तो सभी जानते सर, होने का विनय पत्रिका, विनय पत्रिका किसकी रचना? विनय पत्रिका तुलसीदास की रचना है। उनकी सबसे महान फेमस रचना तुम्हारी रामचरितमानस है, आप जानते हैं। तो ग्यारह का तुम्हारा बी हो जाएगा। क्वेश्चन तेरह देखिएगा, मानस के हंस किसकी रचना है मेरे भाई, है ना? बात को समझ पा रहे हैं मेरे साथियों? मानस के हंस, मानस जयशंकर प्रसाद के बारे में आप जानती हैं, है ना। इनकी रचनाओं से तो इसका कोई मतलब नहीं, क्योंकि इनकी तो रचनाएं तुम्हारी कामायनी है, लहर है, झरना है, क्या है, कामायनी है, साथ ही साथ लहर है, झरना है, प्रेमचंद की गोदान है मेरे साथियों, साथ ही साथ गबन है तुम्हारी। लेकिन जो तुम्हारा अमृतलाल नागर है, मानस के हंस के रचनाकार कौन है? मानस के हंस के रचनाकार तुम्हारे अमृतलाल नागर होंगे। तेरह नंबर देखेगा, ये कह रहा है कि नीचे दिए गए विकल्पों में संधि विच्छेद कीजिएगा। आपको संधि विच्छेद करके बताना है कि दिगंबर मेरे साथियों, दिगंबर का क्या संधि विच्छेद हो जाएगा, है ना, दिगंबर का क्या संधि विच्छेद हो जाएगा इसके बारे में बताना। दिगंबर का क्लियर है ना? दिग है, सुनिएगा, ये तुम्हारा दिग तुमको दिया, दिग प्लस अंबर तो ठीक है, ये तुमको जो दिग दिया ये दिग नहीं बनेगा, ये दी प्लस गा पे हलंत आएगा, ये भी ध्यान रखना होगा। ये आंसर की जाएंगे दिगंबर। जैसे सम होता है, ये सम, ये सम पता क्या होता है, सा प्लस माँ का योग होता है, तब ये मिलके सम बनाता है। ऐसे तुम्हारा दिगंबर दिग प्लस अंबर आंसर एक के साथ जाएंगे। A is the right answer of this question. इस प्रश्न का राइट आंसर तुम्हारा एक करेक्ट हो जाएगा। उम्मीद करूंगा क्वेश्चन नंबर तेरह आपकी स्क्रीन पे है, इसका राइट आंसर ए तुम्हारा करेक्ट हो गया। क्वेश्चन नंबर चौदह, पावक का मेरे साथियों, पावक के बारे में जरा देखो। पावक कह रहा है कि पावक का संधि विच्छेद। सबसे पहले एक चीज समझने की कोशिश करो, पावक, अगर हम पावक की बात भी करें कि पावक का संधि विच्छेद क्या होगा, ये तुम्हारे पास पावक है, पावक, पावक का तुम्हारा क्या हो जाएगा, ये प प्लस अक हो जाएगा।
पावक का तुम्हारा प प्लस अक हो जाएगा पहली चीज। इसमें कौन सी संधि मेरे साथी? इसमें अयादि संधि होती है। और इसके बारे में तुमको मैंने पहले भी बताया था कि जब किसी शब्द में तीन वर्ड हो, उसके बीच में या और बा मेंशन हो, तो उसमें हमेशा अयादि संधि होती है, प प्लस अक हो जाएगा। ठीक है, आंसर ए करेक्ट हो। चौदह का तुम्हारा ये आंसर बिल्कुल करेक्ट होगा, किसी को डाउट नहीं होना चाहिए। अगले प्रश्न को और बढ़ते हैं, क्वेश्चन पंद्रह, जो आंख के समक्ष ना हो उससे क्या कहते हैं सर? जो आंख के समक्ष ना हो, माइंड कीजिएगा, प्रश्न तुमसे कह रहा है जो आंख के समक्ष ना हो, कहते हैं जो आंख के समक्ष है नहीं भैया, हमारे आंख के सामने नहीं है, तो उसके हम बारे में क्या ही करें। जैसे आप जानते हैं कि प्रत्यक्ष व अप्रत्यक्ष, प्रत्यक्ष मतलब किसी चीज को महसूस करके प्रत्यक्ष साक्षात्कार, अप्रत्यक्ष मतलब इनडायरेक्ट डायरेक्ट, ऐसे जो आंखों के समक्ष ना हो, आंखों के सामने ना हो, उसके लिए मेरे साथी क्या कहते हैं उसको परोक्ष कहते हैं। जो आंखों के सामने ना हो उसको परोक्ष के नाम से जाना जाता है। पंद्रह का बी आंसर करेक्ट हो जाएगा, परोक्ष। जो आंखों के सामने ना हो या जो आंख के सामने ना हो उसको परोक्ष के नाम से जानते हैं, तो पंद्रह का तुम्हारा बी करेक्ट हो जाएगा, है ना। चले सोलह नंबर, राजा का विलोम तुम्हारा क्या हो जाएगा? राजा के विलोम के बारे में तुमसे पूछा गया है, इसका विलोम, राजा का विलोम, मेरे साथियों राजा का विलोम तुमको बताना है, प्लीज आंसर करें। तुमसे कह रहा कि सर राजा का विलोम बताइएगा, तो राजा का विलोम कौन कौन बताएगा जल्दी से प्लीज मेरे सभी योद्धा आंसर करेंगे। तुमसे कह रहा सर राजा का विलोम क्या हो जाएगा, राजा के विलोम के बारे में तुमसे पूछा गया है। क्वेश्चन सिक्सटीन, राजा का विलोम। अब राजा का देखिए कई बच्चे तो कहेंगे सर राजा का रंग होता है, ये बात बिल्कुल ठीक है, राजा का रंग, लेकिन राजा का विलोम तुमसे पूछा गया है, तो ये बात ठीक है कि तुम्हारा राजा का रंग होगा, लेकिन मेरे साथियों रंक के साथ साथ तुम्हारी प्रजा भी होगी। राजा का रंक तो है ही है, रंक के साथ प्रजा भी है तुम्हारी, तो यानी सोलह का ए बी के साथ सी आंसर जाऊंगा, ए एंड बी दोनों करेक्ट, ए एंड बी, राजा का रंग और प्रजा तुम्हारे दोनों हैं, है ना। तो सिक्सटीन नंबर का तुम्हारा करेक्ट हो जाएगा, बात आई समझ में। तो सोलह का तुम्हारा सी आंसर पक्का राइट जाएगा, रंक और राजा दोनों, प्रजा मतलब और रंक, और रानी आएगा वो भी है, प्रजा रंक रानी ये सब तुम्हारा। फिलहाल तो ये राजा जैसे बरतने की दृष्टि से तुम्हारा पुल्लिंग वर्ड होता है, इसका स्त्रीलिंग तुम्हारी रानी, ये तुमको समझना। क्वेश्चन सेवनटीन देखिएगा, निष्फल में मेरे साथ तो निष्फल में उपसर्ग बताइए। उपसर्ग के बारे में बताया कि जो किसी शब्द के प्रारंभ में जुड़ के उसके अर्थ को बदलता है वो तुम्हारा क्या कहलाता है, उपसर्ग कहलाता है। निष्फल, ये तुम्हारा निष्फल है, जरा निष्फल को देखो, निष्फल ये कौन है तुम्हारा, निष्फल, है ना। तो निष्फल का तुम्हारा निस बन जाएगा, आंसर बी के साथ जाएंगे निस।
The right answer of this question. Question seventeen का भी जाएगा निष्फल, है ना बात समझ में, निष्फल हो जाएगा मेरे। चलिए ठीक, गुड जॉब। एटी नंबर, हाँ भैया अठारह नंबर को तो देखना होगा, विचार करना होगा इस प्रश्न पे, थोड़ा सा अच्छा प्रश्न है ये। और देखिए जितनी तारीफ की जाए इस प्रश्न की तुम्हारी उतनी कि मैं जरा फोकस करेंगे इस प्रश्न पे, क्या तुमसे कह अठारह कह रहा है भगवत गीता में से कौन सा प्रश्न हिंदी भाषा की शिक्षण के अंतर्गत बच्चों के मूल्यांकन हेतु को, भगवत गीता में से कौन सा ऐसा प्रश्न है जो मेरे साथी बच्चों के मूल्यांकन के लिए सबसे उपयुक्त होगा। जरा बात करते हैं। सबसे पहला है, यदि तुम हिंदी के अध्यापक होते तो गीता कैसे पढ़ाते। इसका कोई मूल्यांकन से मतलब नहीं है मेरे साथियों, ये तार्किक योग्यता का जो है अनुवादन करवा रहा है। श्री कृष्ण ने अर्जुन को गीता का उपदेश क्यों दिया, ये क्यों, ये तुम्हारा मेरे साथियों विमुख प्रश्न है, डायरेक्टली क्वेश्चन बच्चे के लिए नकारात्मक प्रश्न का काम करेगा, इससे वो सीखेगा नहीं। संसार में मनुष्य ना तो कुछ लाता है और ना ही कुछ ले जाता है, इस तत्व के विषय में आप क्या समझते हैं? आंसर सी बिल्कुल करेक्ट। मतलब भगवत गीता के तर्क के अनुसार देखें तो इस संसार में जो भी व्यक्ति आया है, इस पृथ्वी पर जो भी व्यक्ति आया है, ना तो वो कुछ लाया है और ना ही वो कुछ लेके जाएगा। तो मेरे साथियों तुमसे कहा गया है कि तो तुम इस विषय में क्या समझते हो, तो इस प्रश्न का राइट आंसर तुम्हारा सी करेक्ट हो जाएगा। यानी मेरे साथियों ये भगवत गीता के तर्क को प्रदर्शित करता है। क्वेश्चन उन्नीस, आषाढ़ का एक दिन आधे अधूरे नाटक के तुम्हारे रचनाकार कौन है? इसके बारे में तो तुमसे पूछा गया है। आषाढ़ का एक दिन है, आधे अधूरे नाटक के तुम्हारे रचनाकार हैं या आधे अधूरे नाटक के तुम्हारे लेखक हैं, इसके बारे में तो तुमसे पूछा गया है। ये कह रहा है कि आषाढ़ का एक दिन आधे अधूरे नाटक के जो तुम्हारे लेखक हैं मेरे भाई, वो तुम्हारे कौन है, इसके बारे में तो तुमको बताना है। तो आषाढ़ का एक दिन के लेखक तुम्हारे हैं मोहन राकेश, कभी कुछ और मत कर देना। आषाढ़ का एक दिन का वहाँ आधे अधूरे नाटक के जो तुम्हारे लेखक वो मेरे साथी तुम्हारे मोहन राकेश हैं। इस प्रश्न का राइट आंसर तुम्हारा, मेरी बात से आप सभी सहमत हैं, मुझको उम्मीद है कि कोई कंफ्यूजन तुमको नहीं होगी, है नहीं। मोहन राकेश हो जाएगा। प्रश्न तुम्हारा मेरे साथियों अंतिम है, क्या भूलूं क्या याद करूं, आंसर करिए। सभी बच्चों का कमेंट में आंसर आना चाहिए, बहुत जरूरी है आप लोगों का, ठीक है। क्या भूलूं क्या याद करूं के बारे में तुमसे क्या कह रहा है, क्या भूलूं क्या याद करूं, क्या भूलूं क्या याद करूं मेरे साथियों किसकी आत्मकथा है? बहुत बढ़िया, बिल्कुल ठीक है। क्या भूलूं क्या याद करूं, ये तुम्हारी एक आत्मकथा, ये बात इन्होंने पहले मेंशन कर दी। पता कभी कभी क्या होता था, कभी कभी एग्जाम में प्रश्न पता कैसे आता था, कभी कभी एग्जाम में ऐसे प्रश्न आता है, क्या भूलूं क्या याद करूं किस विधा की रचना है, है ना, तो वो आत्मकथा है। अब क्या भूलूं क्या याद करूं किसकी रचना है मेरे साथ, ये हरिवंश राय बच्चन की रचना, हरिवंश राय बच्चन की रचना है क्या भूलूं क्या याद करूँ। आई बात समझ में? और सभी साथियों से मैं एक बात कहना चाहता हूँ कि दीपावली का ऑफर चल रहा है और सभी मेरे साथी super sky classes के ऐप को डाउनलोड करो और सभी मेरे साथी टेस्ट सीरीज को लगाओ, टेस्ट सीरीज को लगाओ। दीपावली का ऑफर मात्र एक सौ निन्यानवे रुपये में टेस्ट सीरीज को जल्दी से परचेज करो। Super Sky Classes के ऐप को डाउनलोड करके इस टेस्ट सीरीज पर मतलब जल्दी से मॉक टेस्ट के नाम से इसको जानते हैं, ढेर सारा कंटेंट मिलेगा। किसी प्रकार की क्वारी के लिए इस नंबर पर संपर्क करो nine seven two zero double eight triple six three. कोई दिक्कत है तो इस नंबर पे आप मैसेज करो, हंड्रेड परसेंट आपको रिप्लाई मिलेगा। और साथ ही साथ मेरे साथियों मैं एक बात आपको और भी ये बता देना चाहता हूँ, जो Super Sky Classes की टीम है, बेहतर टीम है आप लोगों के लिए। देखेगा ये तुम्हारा B S F S C M and S I के लिए मेरे साथियों दीपावली का बम्पर ऑफर केवल आज ही आज तक का है मेरे साथियों, तो जल्दी से आप इसको परचेज कर लो, क्योंकि वक्त नहीं मिलेगा, है ना। पचास plus mock test, practice set, class note, sample paper, offer price एक सौ निन्यानवे, ये दिवाली सिलेक्शन वाली। साथियों subscribe to super sky classes. मेरे सभी साथी इसको परचेज कैसे करना है, Super Sky Classes के ऐप को प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लो और जब तुम प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लोगे आराम से मिल जाएगा। SSC GD भर्ती दो हज़ार पच्चीस के लिए दीपावली बम्पर ऑफर के साथ में मेरे साथी ये सेम कंटेंट आपको मिलेगा। साथ ही साथ आगे देखें आर्मी नेवी की जो भी मेरे साथी आपके घर में आपका छोटा भाई बहन आर्मी की तैयारी कर रहा है तो उसके लिए special batch super sky classes में मात्र चार सौ निन्यानवे रुपये में जल्दी से परचेज करें, बैच आपका कंटिन्यू चल रहा है, ठीक है। चलिए उम्मीद करता हूँ तो यहीं पे संपन्न बड़ी अपडेट। तो जय हिंद जय भारत।